अनुमान जी का जनम कैसे हुआ सुनिए छोटा सा प्रसंग है जो हनुमान जी की मा है अंजना इस स्वर्ग लोग की अपसरा थी इनका नाम था पुंजिका तो बड़ा सुंदर इन्रत्य करती थी बहुत बड़ी आर्टिस्ट थी स्वर्ग लोग की तो एक दिन की बाद एक साधू कोई टेड़ा सा था तो वो जा रहा था तो उसको देख कर ये उसका मजाग उड़ाई एक बात याद रखो आप अच्छे हैं अच्छी बात है पर सिर्फ आप ही अच्छे हैं सामने वाला बुरा है ये बुरी बात है आप अच्छे हैं गुड थिंकिंग पर सामने वाले को भी अच्छा समझना चाहिए और दूसरी बात कभी किसी के वेश को देख करके कभी किसी की विकृती को देख करके परिहास नहीं करना चाहिए कोई गरीब है तो उसकी कमी क्या है बगवान ने तुम्हें इतना दिया तो थैंक्यू बोलो उसके पास कम है तो ठीक है कम है कभी किसी का मजाग जीवन में मत बनाओ मा अंजना ने उस संत को देख करके हस दिया तो संत ने श्राब दे दिया अंजना जाओ तुम बानरी हो जाओ बंदरिया बन जाओ अब मा अंजना तो चरडों में गिर गई हे प्रभूक्षमा करो अपराध हो गया एक बात बताओं जब तक जीवन में ठोकर नहीं लगती तब तक ठाकूर की याद नहीं आती आज कल की सबसे बड़ी बात आदमी तब भगवान को भजेगा जब उसका निजी स्वार्त होगा जब ठोकर लगी जब तुनिया के ताने पड़े जब सब जगे से सारा तूट गया तब कहता ए गोविंद अब तुम ही हमारे हो जब जीवन अच्छा था तब याद किया होता तो शायद ये बुरे दिल नहीं आते इसलिए अपने अच्छाई में अपने सुख में अपने मंगल उत्सों में कभी भगवान को नहीं भोलना चाहिए अजना चरडों में गिर गई संत ने का ठीक है चिंता मत करो जाओ मैं शापतों मैंने दिया है बानर के घर में तो तुमारा जन्म होगा लेकिन तुम जब भी चाहोगी अपना इस्तरी रूप ले सको मानव बन सको कहा ठीक है आगे अंजना जी कुंजर नाम के वानर के घर में अंजना जी ने जनम लिया अब कुंजर नाम के वानर के घर में जनम लिया तो वानर के घर में पैदा हुई तो उनका विवाह भी वानर से होगा तो इनका विवाह केसरी नाम के वानर के साथ में हो गया विवाह के दशवर्स बीत गए पर कोई संतान नहीं हो तब इनोंने अपने पती की आग्या मान करके मानवी रूप में भगवान संकर की तपस्या करी जब भगवान शिवकी तपस्या करी संकर जी प्रसन हुए आ वर्दान मांग लो क्या चाहिए मुझे आप जैसा तेजवान पुत्र चाहिए संकर जी ने कहा ठीक है मेरा ही रूप आपको प्राप्त होगा कहे करके चले गए उदर भगवान ने एक सुन्दर अवतार लिया था विश्व मोहिनी का आप सब भागवत में कथा सुन्ते है तो भगवान का विश्व मोहिनी अवतार इतना सुन्दर था इतना सुन्दर था कि बड़े बड़े रिशियों ने काम को धारण कर लिया बड़े बड़े रिशियों का त्याग छूट गया बड़े-बड़े संतों का मौन छोट ले, इतना सुन्दर, अब सच कम जब ठाकुर जी ऐसे ही इतने प्यारे लगते हैं, जब बंसी बजाते हुए, धेन उचराते हुए, ऐसे सिंपल एक इतामबर उड़ लेते हैं, तब तो इतने प्यारे लगते हैं, अब जब छोराते छो बड़ी बने होंगे, तो सच बताओ कितने संदर लगे होंगे, भगवान ने जब विश्व मोहिनी अवतार लिया, तो सब ने दर्शन किये, पर भगवान संकर नहीं देख पाए थे, तो भगवान संकर ने भगवान नारायन से निवेदन किया, कि प्रभू हम आपका विश भी हो जाए, हमें तो आपका वो दीदार करना है, वो जलग करनी है, और भग्त तो वही सबसे बड़ा है, जो अपने जीवन के अभवाव में भी भगवान को खोज ले, भगवान तीन चीजों से मिलते है, या तो भगवान अभवाव हो किसी रिस्ते समंद का, तब भगव भगवान को बना लो, तब भगवान मिल जाए, या तो आप बहुत बड़े भक्त हैं, आपका प्रभाव है भक्ती का, तब मिल जाए, और तीसरा, या तो आप में भाव हो, तब भगवान मिलते हैं, संकर जी में भाव है, संकर जी तो आपका दर्शन करना, जीवन कुछ भ व्रक्ष लगाए, उड़े संदर-संदर फलों के व्रक्ष लगाए, और लगाकर कि अचानक भगवान गायब हुए नारायन और छम-छमाती हुई विश्व मुहिनी का रूप लेकर के आगे। आहा, संकर जी ने ऐस जैसे संदर रूप देखा, सास्त्र तो कहता है, भगवान संकर के संतान उत्पन करने वाला वीज प्रत्वी पर जागिना। भगवान सिव ऐसे अद्भुत रूप को देख करके, भगवान विश्णु के उस मुहिनी रूप को देख करके अपने आपको सभाल नहीं पाए, पागल हो गया लिंगन करने के लिए, दोड़ पड़े, भागते भागते क्या हुआ, वो लीला पूर्व निर्धारित थी, भगवान संकर का जो संतान उत्पन करने वाला शरीर में बीज था, वो प्रभु नीचे गिरा, और जैसे गिरा देवताय और देवताओं ने उस कटोरी में उस बीज को लिया, अब भगवान सिव का वो अंस, तो साधारण तो है नहीं, इसका क्या करें प्रभु, तो संकर जिने का अब एक काम करो, अंजना तपस्या कर रही है, पवन देव को वो कटोरा दिया, कहा जाओ कान के मार्ग से, अंजना के गर्भ में ये मेरा अंस इस्थापित कर दो, पवन देव उसको लेकर के आए, अंजना के कान के मार्ग से गर्भ इस्थापित किया, और उसी गर से श्री हनुमान जी महाराज का प्रकट्ट उद्धा ओलनुमान जी महाराज की एक तो अनुमान जी के तीन बाप कैसे पवन देव कटोरा लेकर याए तो इसलिए पवन देव मदद किए तो पवन पुत्र अजनी के सरी के बेटे हैं तो केसरी नंदन और संकर सुवन कैसे हैं चुकि संकर जी का अंस है और तब हनुमान को भक्ती मिली क्यों भक्ती उसको मिलती है जो विश्वास से उत्पन होता है जो प्रेम से उत्पन होता है जो समद्रिष्टा होता है एक बार बोलना पड़ेगा जैश्री कृष्णा राधे राधे